नमस्कार, आप देख रहे हैं Dainik Bhaskar Uttarakhand uttarPradesh। में हूं आपके साथ Sapna Pandey. आइए डालते हैं एक नजर उत्तराखंड उत्तर प्रदेश की खबरों पर। जिंदगी पर भारी पड़ रहा खराब मौसम, केदारनाथ में दिन और शाम के तापमान में भारी अंतर, सामने आ रहे हैं कई हाइपोथर्मिया के मामले। केदारनाथ में पल पल बदल रहा मौसम यात्रियों के लिए मुसीबत बन रहा है। बारिश, ओलावृष्टि और ऊपरी पहाड़ियों पर हो रहे हिमपात से केदारपुरी में ठंड बढ़ रही है, जिससे हाइपोथर्मिया के मामले में बढ़ोतरी हो रही है। दिन और शाम के तापमान में यहाँ 18 से 21 डिग्री तक का अंतर है। तो वहीं इसके अलावा पैदल मार्ग पर रामबाड़ा से रुद्रा पॉइंट तक 4 किलोमीटर की चढ़ाई भी यात्रियों पर भारी पड़ रही है। कपाट खुलने के बाद अभी तक 28 यात्रियों की मौत हो चुकी है। इसमें से 27 यात्रियों को दिल का दौरा पड़ा है। वसीम रिजवी उर्फ जितेंद्र नारायण सिंह त्यागी लेंगे संन्यास। अखाड़ा परिषद और विद्वत परिषद से बातचीत की तैयारी में आनंद स्वरूप। प्रेस क्लब में अपनी विवादित किताब के विमोचन व धर्मनगरी के उत्तरी हरिद्वार में आयोजित 3 दिवसीय धर्म संसद में अमर्यादित भाषणों के बाद विवादों में आए सिया वक्फ बोर्ड के पूर्व चेयरमैन वसीम रिजवी उर्फ जितेंद्र नारायण सिंह त्यागी हिंदू धर्म अपनाने के बाद अब वह संन्यास ले सकते हैं। उनके संन्यास के मामले में शांभवी पीठाधीश्वर स्वामी आनंद स्वरूप अखाड़ा परिषद व अखिल भारतीय विद्वत परिषद के पदाधिकारियों से बातचीत करेंगे। स्वामी आनंद स्वरूप का कहना है कि इस दौरान वसीम रिजवी उर्फ जितेंद्र नारायण सिंह त्यागी ने उनके सामने संन्यास लेने की इच्छा जाहिर की थी। ऋषिकेश में गंगा में नहा रहे दिल्ली के 3 पर्यटक डूबे, एक की हुई मौत। जल पुलिस और एसडीआरएफ चला रही रेस्क्यू ऑपरेशन। जनपद टिहरी गढ़वाल के थाना मुनिकीरेती क्षेत्र में शिवपुरी के समीप मंगलवार की दोपहर गंगा में नहा रहे दिल्ली निवासी 3 युवक डूब गए। एक युवक का शव बरामद कर लिया गया है, 2 लोग अभी भी लापता हैं। जल पुलिस के साथ ही एसडीआरएफ की टीम गंगा में डूबे युवकों की तलाश कर रही है। चंपावत के रण में पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत ने थामी चुनाव प्रचार की कमान, विधानसभा क्षेत्र में बिताएंगे 5 दिन। चंपावत विधानसभा सीट के लिए 31 मई को होने वाले उपचुनाव से पहले कांग्रेस ने चुनाव प्रचार तेज कर दिया है। प्रदेश स्तरीय नेताओं के साथ केंद्रीय नेताओं का भी कार्यक्रम जारी कर दिया गया है। सोमवार से पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत ने भी चंपावत पहुंचकर चुनाव प्रचार शुरू कर दिया है। तो वहीं एआईसीसी की ओर से प्रभारी देवेंद्र यादव का चुनाव प्रचार का कार्यक्रम भी जारी कर दिया गया है। प्रभारी यादव 24 से 27 मई तक चंपावत में ही रहकर पार्टी प्रत्याशी के समर्थन में चुनाव प्रचार करने के साथ रणनीतिक भूमिका निभाएंगे।
बुलेटिन में आज के लिए बस इतना ही। जाने से पहले एक संदेश। कोरोना संक्रमण अभी खत्म नहीं हुआ है, तो इससे बचे रहने के लिए समय पर वैक्सीन लगवाएं, मास्क पहनें, सामाजिक दूरी का ध्यान रखें और बाकी खबरों के लिए देखते रहिए Dainik Bhaskar Uttarakhand, uttarPradesh.